नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है बच्चों? आप लोगों ने कल की क्लास देखी? आप लोग बच्चों फीडबैक नहीं देते हो। फीडबैक नहीं दोगे तो मुझे पता कैसे चलेगा कि किस में आपको प्रॉब्लम है, ठीक है, क्या आपको प्रॉब्लम हो रही है। अगर मुझे हम लोगों को पता चलेगा तभी ना हम आपके समस्याओं का समाधान कर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों ने कल समास हम लोग पढ़े थे, तीन हो गए, हो चुके थे, तीन बाकी थे। तो चलते हैं, देखते हैं चौथा क्या समास है बच्चों, द्वंद्व है। द्वंद्व मतलब क्या होता है? देखिए द्वंद्व जो है वो ऐसे भी लिखा होता है, ठीक है। ये क्या है, द पे क्या है, हलंत लगा है, यानी क्या हो गया, ये आधा भी होता है, ठीक है। जैसे देखिए द्वंद्व का अगर हम लोग सामान्य अर्थ देखें यानी विरोधाभास। क्या होता है बच्चों? विरोधाभास, ठीक है। यानी वे शब्द जिनमें विरोधाभास उत्पन्न हो वे क्या कहलाएंगे? द्वंद्व कहलाएंगे, ठीक है। परिभाषा पे आते हैं, क्या है परिभाषा? जिस शब्द में दोनों पद प्रधान हो। दो पद क्या होते हैं? जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं दाल रोटी, ये क्या है? ये अपने ही अपने आप में दोनों क्या है? प्रधान है, ठीक है। अपने अपने स्तर पे ये क्या है, दोनों जो है वो एक समान है, यानी क्या है, प्रधान है। तथा या अथवा और शब्द का लोप हो, यानी इन दोनों के बीच में कहीं भी आप देखोगे तो ये दो शब्द साथ में आते हैं, ठीक है। इन दोनों शब्द के बीच में क्या लोप होता है, या और, या और शब्द का लोप होता है, ठीक है। तो इतना कुछ याद रखेंगे आप, भूल जाएंगे, आपको क्या है एग्जाम में तुरंत जो है पहचानना होगा। क्यों? क्योंकि एक एक सेकंड हमारे लिए कीमती है, ठीक है। तो किसी शब्द को देख के हम तुरंत कैसे पहचानेंगे कि ये द्विगु सॉरी द्वंद्व समास है? तो क्या है ट्रिक इसका, योजक का चिन्ह हो। ये कौन सा चिन्ह है बच्चों? योजक। ये योजक चिन्ह होता है और विग्रह करने पर क्या आए, और आए, ठीक है। यानी अगर कोई शब्द लिखा है उनके बीच में योजक चिन्ह है तो आप देख के तुरंत बता दोगे कि कौन सा समास है। तो ये कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, ठीक है। और अगर हम लोग उसको अलग करते हैं, विग्रह करते हैं, तो उन दोनों के बीच में क्या आए, और आए, ठीक है। वे शब्द कैसे होते हैं? जिनमें विरोधाभास उत्पन्न हो। क्यों होता है उत्पन्न? क्योंकि दोनों पद जो हैं वो अपने आप में प्रधान होते हैं, ठीक है। देखिए क्या है, दाल रोटी। अब फट से कोई पूछा कि दाल रोटी में कौन सा समास है बच्चों, तो आप क्या करोगे, उसको विग्रह करोगे, बहुत टाइम लगेगा। डायरेक्ट आप योजक चिन्ह को देख के बता सकते हो क्या है, ठीक है। योजक चिन्ह अगर दिया हुआ है दो शब्दों के बीच में।
तो आप बताओगे कि ये क्या है? द्वंद्व समास है। वहीं यहाँ देखिए आचार विचार क्या है? आचार जो है वो भी अपने अपने स्तर पे प्रधान है, विचार भी अपने स्तर पे प्रधान है। तो क्या है, इन दोनों के बीच में योजक चिन्ह लगा है, ठीक है। अब बात करते हैं कि अगर किसी शब्द में योजक चिन्ह ना लगा हो और दोनों शब्द क्या हो, अपने आप में प्रधान हो, तो हम लोग कैसे पहचानेंगे? आइए देखते हैं। जैसे धर्माधर्म क्या है? धर्माधर्म है बच्चों, ये संधि है, ये संधि में भी पूछा जाता है। क्या है, कौन सी संधि है? हमने संधि में आप लोग होमवर्क नहीं करते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था यहाँ से धर्म से हम लोगों ने क्या लिया, अ लिया, यहाँ से अधर्म हुआ, इसको अलग करेंगे तो अधर्म आएगा, ठीक है। अ से हम लोगों ने लिया, अधर्म से अ लिया, दोनों मिलकर क्या बना, आ। तो धर्माधर्म कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, ठीक है। तो ऐसे शब्द जो हैं वो कभी-कभी धर्माधर्म जो है वो कभी-कभी संधि में भी पूछ देता है एग्जाम में कि ये कौन सी संधि है, वही समास में भी पूछ देता है ये कौन सा समास है। तो ये देखिए धर्म क्या है, धर्म कौन सा शब्द है? धर्म जो है वो अपने आप में प्रधान है, वहीं अधर्म क्या है, अपने स्तर पे ये भी प्रधान है। तो क्या है, दोनों दोनों पद क्या है, प्रधान है। इन लोग इन दोनों के बीच में क्या हुआ, विरोधाभास हुआ। चूंकि यहाँ पे योजक चिन्ह नहीं है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये कौन सा समास है। तो हम लोग इसको अलग करेंगे तो क्या होगा, धर्म और अधर्म, ठीक है। वैसे ही हरिहर दिया है, ठीक है, हरिहर, इसमें योजक चिन्ह नहीं है, नहीं है, ठीक है। तो आप कैसे पहचानोगे इसको, आप लोग अलग करो तो कैसे अलग करोगे, हरि और हर। हरि क्या है बच्चों, हरि किसका नाम है, विष्णु जी का। ये पर्यायवाची में भी आएगा, आप इसको ऐड कर लीजिएगा, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। हर किसको कहा जाता है, शिव, ठीक है। शिव का अन्य नाम हर है, जैसे हर हर महादेव होता है ना, वही हरि क्या है, विष्णु, ठीक है। क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं, आगे क्या है, बहुव्रीहि समास, ठीक है। परिभाषा देखते हैं क्या है, जिस शब्द में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है तथा शाब्दिक अर्थ को छोड़कर एक नया अर्थ निकाला जाता है। यानी कि द्वंद्व समास में हम लोगों ने देखा था कि दो जो दो पद हैं वो अपने आप में प्रधान है, ठीक है। वहीं बहुव्रीहि समास क्या कहता है कि जो दोनों पद हैं वो प्रधान नहीं होते, यानी कोई भी पद जो है वो प्रधान नहीं होता है। और आगे क्या कह रहा है परिभाषा कि वे अपना अर्थ छोड़ के, यानी जो दो पद हैं वे अपना अर्थ छोड़ देते हैं, जब वो मिलते हैं तो एक नया अर्थ बना देते हैं। कैसे, एग्जाम्पल से समझते हैं। क्या है, वीणा पाड़ी। क्या है बच्चों, वीणा पाड़ी। ये दो शब्द हैं, एक क्या है, पहला पद क्या है, वीणा है, दूसरा पद क्या है, पाड़ी। ये दोनों को मिला के क्या बना था, क्या बना है, वीणा पाड़ी, ठीक है।
वीणा पाड़ी, ठीक। तो अब वीणा क्या है बच्चों? ये एक संगीत यंत्र है। क्या है? संगीत यंत्र है, ठीक है। वहीं पाड़ी क्या है? पाड़ी है हाथ, ठीक है। अब इनका क्या है? ये इनका अपना अर्थ है, वीणा का अपना अर्थ है और पाड़ी का अपना अर्थ है, लेकिन जब ये दोनों मिलते हैं तो वीणा पाड़ी बन गया। वीणा पाड़ी किसका नाम, अगर वीणा पाड़ी आप बोल रहे हो तो क्या आपको समझ में आ रहा है कि क्या है वीणा पाड़ी? वीणा पाड़ी से कौन सा अर्थ निकलता है, किसका नाम निकलता है? सरस्वती। यानी सरस्वती जी का नाम क्या है? वीणा पाड़ी। क्यों है? क्योंकि वीणा है जिसके पाड़ी में, मतलब वीणा है जिसके हाथ में। किसके हाथ में वीणा है? सरस्वती जी के, ठीक है। एक ट्रिक है बच्चों कि इसको आप करोगे बहुत लंबा लगेगा, आपको समझ में नहीं आएगा। तो ट्रिक ये समझना है कि कभी कोई समास में किसी देवी देवता के नाम हो, ठीक है, पर्यायवाची शब्द हो या समूह के लिए एक शब्द आता है, तो वो क्या होता है, कौन सा समास होता है? वो होता है बहुव्रीहि समास, ठीक है। यहाँ पे क्लियर करना चाहेंगे बच्चों, कभी-कभी क्या होता है, जैसे इसमें क्या है, इसमें भी जो दो पद हैं, इसमें तो क्या कहा है कि दोनों पद प्रधान नहीं होते। वहीं द्वंद्व समास में क्या है, कहता है कि दोनों पद जो है वो प्रधान होते हैं। कभी-कभी एग्जाम में क्या होता है कि बच्चों को कंफ्यूज कर देता है, जैसे ये चतुर्भुज क्या है, चतुर्भुज है यानी चार है, यहाँ पे संख्या बताई जा रही है, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, संख्या बताई जा रही है किसकी भुजाओं की, भुजा की कितनी भुजा है, चार भुजा है, ठीक है। तो एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए क्या देता है, कभी-कभी चतुर्भुज लिख देगा और पूछेगा कौन सा समास है, ठीक है। ऑप्शन में आपका बहुव्रीहि और द्विगु, द्वंद्व, सॉरी बहुव्रीहि और द्वंद्व जो है वो दोनों ऑप्शन में रहेंगे। इस कंडीशन में आप क्या करते हो, कंफ्यूज हो जाओगे कि हम लोगों ने तो पढ़ा था कि चतुर्भुज में चार है, यानी जो संख्या आ रही है तो ये क्या होगा, हमारा द्विगु होगा, द्विगु होगा। क्यों, द्विगु में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, संख्या पढ़ा था, तो ये, ये क्या है, चार संख्या है। वही हम लोगों ने बहुव्रीहि में पढ़ा था कि को, जो ये है चतुर्भुज, मतलब हमको पता है कि चार भुजा वाला किसकी चार भुजा है, विष्णु जी की। अब भगवान का नाम आ रहा है, अब हम लोगों ने क्या किया, अब कंफ्यूज, तो यहाँ कंफ्यूजन नहीं होना है। अगर कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जिनका, जिनका जो अर्थ हो वो देवी देवता, ठीक है, या किसी विशेष शब्द का पर्यायवाची हो, तो अगर वहाँ पे बहुव्रीहि और द्विगु है तो हम वहाँ पे बहुव्रीहि को ही सही मानेंगे। यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, बहुव्रीहि और द्विगु में कौन सा होगा, ठीक है, हमेशा बहुव्रीहि ही माना जाता है, ठीक है। तो वीणा पाड़ी हम लोगों ने देख लिया था। फिर चंद्रमौली, यहाँ पे चंद्र का अर्थ किससे बच्चों, चंद्रमा से है, मौली यानी मस्तिष्क, ठीक है। अब हम लोग चंद्रमौली एक साथ बोलते हैं, यानी चंद्र है जिसके सर पर, यही होगा। तो किसके सर पे आप लोग चंद्र दे-, देखते हो, शंकर जी के, ठीक है।
लंबोदर, क्या है? लंबोदर। लंबोदर मतलब में कौन दो शब्द मिले हैं? लंबा धन उदर। लंबा क्या है बच्चों? लंबा है, इसका अपना अर्थ है लंबाई। उदर मतलब पेट, उदर क्या है? पेट। किसका पेट लंबा है? गणेश का, ठीक है। यानी अगर ये शब्द बोलते ही आपको क्या हो रहा है, एक अर्थ निकल रहा है, किसका वो अर्थ किससे जुड़ा हुआ है, किसी देवी या देवताओं के नाम से, तो वो क्या होगा हमारा? बहुव्रीहि। देखिए यहाँ पे चतुर्भुज है, अब यहाँ पे चार भुजा, भुजा क्या होता है आपका? हाथ या बाह वो बोल सकते हैं इसको, भुजा को। ये पर्यायवाची, इसको लिख लीजिएगा। अंबर, गगन, आकाश, ये क्या है? पर्यायवाची है। आया तो क्या है? दिशा ही अंबर जिसका, किसका है? शिव, ठीक है। तो क्लियर हुआ इसका, बहुव्रीहि समास क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं, क्या है? अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास में क्या है? जिस शब्द में पहला पद अव्यय या उपसर्ग होता है, ठीक है, तथा जिन शब्दों में आवृत्ति पाई जाती है, आवृत्ति पाई जाती है, वह अव्ययी भाव समास होता है। कैसे समझते हैं? ट्रिक जी, मान लो कोई शब्द है, हम लोग ले लेते हैं प्रत्यंग, ठीक है, प्रत्यंग, ठीक, तो क्या है प्रत्यंग में, क्या है, क्या जुड़ने पे नया शब्द बना है? प्र, प्र हमारा क्या होता है बच्चों? उपसर्ग होता है, ये आप लोगों ने पढ़ा है, उपसर्ग होता है प्र, यानी कि कोई ऐसा शब्द, कोई ऐसा जो है वो वर्ण हो जुड़ने से दूसरे शब्द का अर्थ बदल दे, वही क्या होता है हमारा उपसर्ग, ठीक है। पहले लगता है, बच्चे हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं उपसर्ग प्रत्यय में, तो उपसर्ग क्या होता है बच्चों, वो पहले लगता है और प्रत्यय बाद में लगता है, इससे क्लियर रहिएगा। तो ट्रिक क्या है, जिन शब्द में प्रारंभ में उपसर्ग जुड़े हों, जैसे यथा, यानी किसी शब्द में यथा, प्र, प्रतिदिन, निर, आ, अन, भर, वे आदि ऐसे शब्द जो हैं वो उपसर्ग होते हैं। अगर किसी शब्द के साथ जुड़े हों और पूछे उस शब्द का समास पूछे कि समास की पहचान करिए, तो आप उसको क्या कहोगे, कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है, ठीक है। देखिए कैसे, यथाशक्ति, यथा जुड़ने से क्या हुआ, यथाशक्ति क्या हो रहा है बच्चों यहाँ पे, अर्थ बदला, यथाशक्ति यानी शक्ति के अनुसार क्या जुड़ा है इसमें, क्या उपसर्ग है, यथा है, ये क्या है, उपसर्ग है। वहीं प्रतिदिन, ठीक है, यहाँ पे आवृत्ति भी पाई जा रही है, दिन दिन, ठीक है, यहाँ पे प्रति क्या है हमारा, उपसर्ग है। वहीं प्रत्यंग में कौन सा है उपसर्ग, प्र है, सरासर में सर, ठीक है, बेकाम में बे और आमरण में आ, ये क्या बच्चों, ये सब उपसर्ग है। यानी इन शब्दों का अगर दे देगा पहचान करने में तो उपसर्ग जो है वो आप बता लोगे, उपसर्ग है तो कौन सा समास हुआ, अव्ययी भाव, ठीक है। तो ये रहे हमारे समास, ठीक है। आगे चल, अब, अब क्या करते हैं, आगे जो है वो क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस जो है बच्चों उनको सॉल्व करने से पहले एक बार हम लोग फिर से रिवाइज कर लेते हैं जो आज हम लोगों ने पढ़ा। क्या पढ़ा? द्वंद्व समास के बारे में पढ़ा। क्या पढ़ा द्वंद्व समास के बारे में? कि जिन शब्द में दोनों पद क्या हो, प्रधान होते हैं तथा या अथवा और शब्द का लोप हो, यानी वे स, वे शब्द जिनमें और या या शब्द जो है वो छिपे हों, वे क्या कहलाते हैं? द्वंद्व समास कहलाते हैं। आसान तरीका क्या था समझने का? इन इन अगर किसी शब्द के बीच में योजक चिन्ह लगा हो, ठीक है, और विग्रह करने पर और आए तो ये कौन सा समास हुआ? द्वंद्व समास हुआ। द्वंद्व का समान अर्थ होता है विरोधाभास, ठीक है। जो दो पद होते हैं, आप कभी कभी देखते हो कि कुछ ऐसे शब्द होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, एक साथ ही हमेशा आते हैं। जैसे दिन रात क्या है, दिन रात क्या है, अपने आप में क्या है, ये दोनों प्रधान हैं, ठीक है, कोई किसी से कम नहीं है, सबका जो स्तर है वो अपने लेवल पे समान है। क्या हुआ, विरोधाभास हो रहा है, तो ये आएंगे तो साथ में ही आएंगे, विरोध विरोध तो है <laughs> लेकिन आएंगे तो साथ में ही आएंगे, ठीक है। तो ये हुआ। फिर उसके बाद अच्छाई बुराई ये भी आपका आ जाएगा। फिर गोरा काला, दोस्त दुश्मन, ठीक है, ये क्या हुए हमारे द्वंद्व समास हुए, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने बहुव्रीहि देखा। बहुव्रीहि को पहचानने का हम लोगों ने सिंपल तरीका ये देखा कि यदि किसी शब्द में हमें किसी देवी देवता के नाम का अब अभ्या वो हो, आभास हो, या पर्यायवाची शब्द लगे कि ये पर्यायवाची है किसी का, या समूह के लिए एक शब्द आए, तो हम लोग किसको कहेंगे, कौन सा समास है, बहुव्रीहि है। वहीं अव्ययी भाव में क्या है, यदि किसी शब्द में उपसर्ग जुड़ा हो, उपसर्ग क्या, यथा, प्र, प्रति, निर, आ, अन, भरवे आदि ऐसे जो शब्द हैं वो जुड़े हों, वे क्या, वे कौन से समास होंगे, अव्ययी भाव होंगे, ठीक है। ये हम लोगों ने देखा। अब चलते हैं क्वेश्चंस पे। क्वेश्चंस बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको कंफ्यूजन रहती है, आप जब पढ़ रहे होते हो टॉपिक तो आपको ये समझ में नहीं आता है कि क्वेश्चंस जो हैं वो कैसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये जो जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, तो आप एकदम डाउट मत रखिए कुछ भी कि क्या ये तो लेवल है, ऐसा है वैसा है, ऐसे ही क्वेश्चंस रहते हैं, बस थोड़ा सा इसका लेवल जैसे हम लोगों ये है लेवल जो है वो यही रहता है, बस शब्द जो है वो अपने आप वो लोग बदल देते हैं। ये क्या है, ये प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चंस हैं। आइए देखते हैं क्या है। पहला महोदय। महोदय में कौन सा समास है? महोदय क्या है, कभी कभी जैसे धर्माधर्म था, धर्माधर्म शब्द था, हमने बताया कि वो संधि में आता है, वैसे ही महोदय में क्या है, महोदय शब्द भी संधि पूछ देता है। आपके लिए होमवर्क है कि आप मुझे बताएंगे महोदय में कौन सी संधि है, ठीक है। इसमें क्या पूछ रहा है, महोदय में समास बताइए कौन सा समास है, ठीक है। अब देखिए क्या होगा, आपको कंफ्यूजन हो गया कि हमको महोदय का नहीं पता है, तो हम लोग करते क्या हैं, पहले क्या करेंगे, आंसर सही नहीं करेंगे, गलत आंसर को हटाएंगे। देखिए बात सिर्फ Hindi की ही नहीं है, कोई भी सब्जेक्ट हो, आप किसी भी सब्जेक्ट का पेपर अगर लगा रहे हो, आपको आ, क्या कहते हैं सही जवाब जो है वो थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो पहले आपको ये करना है कि आपको जो श्योरली लग रहा है कि इसका, इस प्रश्न का ये उत्तर नहीं होगा, उसको आप पहले एलिमिनेट कर दीजिए, यानी हटा दीजिए उसको कि इसको ही रखेंगे नहीं, इसको ध्यान में ही नहीं लाएंगे। बाकी जो आपको दो में डाउट हो, दो क्वेश्चन ऑप्शन में लेके डाउट हो, उनको आप, उन पे आप लोग विचार कर सकते हैं। ऐसे क्या होगा बच्चों, आपका जो आ, गलत करने के जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं क्वेश्चंस को। क्यों? क्यों इसमें जो है वो एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि माइनस मार्किंग है, तो हमें नंबर जो है वो जितने हमको आ रहे हैं उतने बचाने हैं, गंवाने नहीं हैं, ठीक है। तो महोदय में कौन सा समास है, देखिए कैसे एलिमिनेट करते हैं। जैसे देखिए तत्पुरुष, तत्पुरुष को हम लोगों ने क्या देखा, कारक चिन्ह हो आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो तत्पुरुष नहीं है, ठीक है। द्विगु में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, जिसमें संख्या का बोध हो या समूह का हो, बिल्कुल ये भी नहीं है, यानी इसको भी हटा दीजिए। उसके बाद बहुव्रीहि, बहुव्रीहि का तरीका क्या था बताया था हमने कि जिस शब्द को देख के किसी देवी देवता या किसी पर्यायवाची शब्द या समूह के लिए एक शब्द का जैस के लिए प्रयोग हुए शब्द जैसा आभास हो तो वो हम लोग किसको कहेंगे, बहुव्रीहि को। ये भी ऐसा नहीं हो रहा है, महोदय देख के किसी भी देवता, देवी देवता का नाम आपको नहीं आभास हो रहा है। बचा क्या, कर्मधारय। कर्मधारय होगा, इसका सही आंसर क्या होगा, कर्मधारय, ठीक है। क्यों कर्मधारय है, महान है जिसका उदय। समझ में आया? हम लोगों ने कर्मधार में क्या पढ़ा था कि किसी शब्द में अगर आपको समास पूछे तो दूसरे पद के बाद कैसे लगाकर हम लोग देखते हैं, अगर, अगर यदि उत्तर मिल जाए तो वो कौन सा समास हुआ, कर्मधार होगा। लगा के देखिए, उदय, कैसा उदय, महान आया, ठीक है। वैसे ही दशानन में कौन सा समास है, देखिए ऐसे ही कंफ्यूज करता है एग्जाम्पल एग्जामिनर। <clears throat> कैसे, ऑप्शन ए क्या है, अव्ययी भाव, दूसरा क्या है कर्मधारय, तीसरा बहुव्रीहि, चौथा द्विगु, ठीक है। क्या है द्विगु। अब बताइए कि दशानन में कौन सा समास है, कंफ्यूज होंगे दो ऑप्शन में। आप पहले क्या करिए, हटाइए जो ऑप्शन नहीं उनको हटाइए। अव्ययी भाव नहीं है, क्यों नहीं है, उपसर्ग नहीं है। कर्मधारय क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें विशेषता नहीं बता रहा है, ठीक है। बहुव्रीहि और द्विगु में हम लोग कंफ्यूज हैं, क्यों? दशानन जो है, दशानन बोलने में क्या हो रहा है, दस है जिसके अन मतलब क्या होता है, मुख होता है, दस है जिसके मुख, किसके मुख होते हैं? ऐसा ऐसा है ना कि कभी ऐसे ये वर्ड आप देखे दशानन, तो आपके दिमाग में किसकी छवि बन रही है?
किसी का नाम है दशानन, किसको, किसी की पर्यायवाची है, किसी को इस नाम से जाना जाता है। दशानन, दस हैं जिसके अन यानी मुख, किसके मुख दस, दस थे? रावण। किसके थे? रावण। यानी रावण को दशानन भी कहते हैं, ये नाम हो गया, पर्यायवाची हो गई, यानी कि ये क्या है? बहुव्रीहि है। वहीं पे क्या है? संख्या आ रही है, दस आ रही है, तो ये द्विगु भी हो गया। ठीक है, अब आप कहोगे कि मैम एक साथ दो ऑप्शन को तो टिक नहीं कर सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में मैंने जब आपको बहुव्रीहि पढ़ाया था तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था चतुर्भुज वाला। ठीक है, यानी अगर ऐसा कंडीशन में बहुव्रीहि और द्विगु दिया रहे तो हमेशा हम किसको सही कहेंगे? बहुव्रीहि को ही करेक्ट करेंगे। ठीक है, कंफ्यूजन दूर। ठीक, आगे क्या है? भाई बहन में कौन सा समास है? ऑप्शन ए तत्पुरुष, बी द्विगुण, थ्री द्वंद्व और चौथा बहुव्रीहि। अब देखिए भाई बहन, हमने ट्रिक पढ़ा था कि यदि योजक चिन्ह दिखे तो आंख बंद करके हमको क्या लगाना है? द्वंद्व। ठीक, उसके बाद राजा राजकुमार में कौन सा समास है? ऑप्शन है तत्पुरुष, बहुव्रीहि, अव्ययी भाव और कर्मधारय। बताइए राजकुमार में क्या है? तत्पुरुष है। क्यों? इसमें कारक चिन्ह यूज हुआ है, राज, राज, राज्य का कुमार। ठीक है, वैसे ही पद, पदच्युत में कौन सा समास है? देखिए तत्पुरुष है, बहुव्रीहि है, बिल्कुल नहीं, बहुव्रीहि नहीं होगा। इस शब्द से किसी, किसी व्यक्ति की छवि नहीं समझ में आ रही, ना ही ये किसी का पर्यायवाची, कर्मधार बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये क्या कह रहा है, विशेषता बता ही नहीं रहा है। ठीक है, अव्ययी भाव भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें उपसर्ग नहीं है। पदच्युत क्या है? पद से अलग होना, से आ रहा है, से क्या है? से क्या है बच्चों? से हमारा क्या है? कारक है। और कौन सा फिर होगा? अगर किसी शब्द समास पूछे और कारक चिन्ह रहे तो वो क्या होता है? तत्पुरुष होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या है, छठवां क्वेश्चन क्या है, किस शब्द में बहुव्रीहि समास नहीं है? अब छाटी किस शब्द में नहीं है? दशानन, दशानन शब्द से आपको प्रतीत होता है एक छवि उत्पन्न होती है किसकी? रावण की। क्यों? रावण का जो अन्य नाम था वो दशानन था। क्यों? उसके दस मुंह थे। उसके बाद सप्त ऋषि, सात ऋषि, ठीक, चलिए इसको रखते हैं सात ऋषि। चक्रपाणि, यानी चक्र मतलब चक्र क्या है? यंत्र है, अस्त्र है, पाणी मतलब हाथ, जिसके हाथ में चक्र रहे किसको कहा जाता है? विष्णु जी, यानी एक छवि बनी। ठीक है, बजरंगी, बजरंगी किसको कहा जाता है? किसी देवता को कहा जाता है, किनको? हनुमान जी को हम लोग बजरंगी कहते हैं। तो बहुव्रीहि समास में देवी देवताओं के नाम आते हैं, तो क्या नहीं होगा? सप्तऋषि जो है वो नहीं होगा। तो हमारा सही जवाब क्या है? दूसरा, सप्तऋषि। ये हमारा कौन सा होगा समास बच्चों? ये होगा द्विगु समास। ठीक है।
फिर ये है किस शब्द में तत्पुरुष समास नहीं है। तत्पुरुष समास में हम लोगों ने पढ़ा कारक चिन्ह। अब देखिए कारक चिन्ह किसमें नहीं है, मदान, ठीक है, मदांत, जेब खर्च, दाल रोटी और विद्यालय। विद्यालय क्या है? विद्यालय, विद्या का आलय, ठीक, तो कि ये भी है तत्पुरुष। जेब खर्च, ठीक है, जेब खर्च क्या है? ये भी हमारा तत्पुरुष है, जेब का खर्च। वैसे मदांत, मद से अंध, ठीक है, तो यानी इन सब में क्या आ रहा है? कारक आ रहा है। कारक किसमें नहीं आ रहा है? दाल रोटी में। दाल रोटी में क्या है? ये योजक चिन्ह है, तो ये कौन योजक चिन्ह देखते ही हम लोग कह देंगे ये कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, इसलिए ये तत्पुरुष समास नहीं होगा। ठीक है, अब जल्दी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। किस समास में द्वंद्व समास नहीं है? अब देखिए किसमें नहीं है, राग द्वेष, यथासाध्य, जीवन जंतु और जीव जंतु और दूध दही। बताइए किसमें नहीं है? द्वंद्व समास पहचानने का सबसे समा, आसान तरीका है योजक चिन्ह। इसमें किसमें किसमें योजक चिन्ह नहीं है? केवल इसमें, यानी सही जवाब यथासाध्य होगा। ठीक है, किस शब्द में अव्ययीभाव समास नहीं? अब ये देखिए कौन ऐसा शब्द है जिसमें उपसर्ग नहीं जुड़ा हो, या जुड़ा है आजीवन, या ये जो आ है ये क्या उपसर्ग है, या जो है वो उपसर्ग, इनका क्या कोई अर्थ नहीं हो है, आ का के कोई अर्थ नहीं, उपसर्ग को ऐसे भी पहचानते हैं। यहाँ हर है, ठीक है, हर प्रति आ रहा है, ये हमारा क्या हुआ बच्चों? प्रति मतलब उपसर्ग। कौन सा नहीं है? घुड़सवार। क्यों? घुड़सवार, ये क्या है? घुड़ यानी घोड़ा, सवार मतलब बैठना, जो चालक होता है। ठीक है, तो कौन सा नहीं होगा? तीसरा। उसके बाद पूछा है किस शब्द में द्विगु समास नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, महाजन, दूसरा है अठन्नी, तीसरा है नवरत्न, चौथा है पंचतत्व। अठन्नी, नवरत्न और पंचतत्व में क्या है बच्चों? संख्या बताई जा रही है। वही महाजन क्या है? महान, महान है जो जन, कैसा जन? जो महान है। ये क्या हुआ? कर्मधारय हुआ, तो हमारा सही होगा पहला। वैसे ही पसेरी में कौन सा समास है बताइए? बहुव्रीहि है, द्विगु है, द्वंद्व है या तत्पुरुष है? इसमें भी क्या रहा, संख्या आ रही है, तो ये हमारा क्या होगा? द्विगु होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चिड़ी मार में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, कर्मधारय है, तत्पुरुष है, द्वंद्व है। क्या है? तत्पुरुष है। कैसे है? आप इसको विग्रह करिए और देखिए। ऐसे क्या होगा, आपका प्रैक्टिस भी होगा कि आपने इसको समझा है या नहीं। वहीं कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन में कौन सा समास है? देखिए कमल नयन, ठीक है, अगर इनको हम लोग बोलते हैं ये शब्द तो किसी की छवि भी उत्पन्न हो रही है। ऐसे तो ये बहुव्रीहि समास है। क्या है? कमल नयन जो है वो राम जी का नाम है, विष्णु जी को भी हम लोग कमल नयन भी कहते हैं। नयन जो है, नयन की, नयन का पर्यायवाची बच्चों आँख होगा, आँख, नेत्र।
चक्षु, ये क्या है? नयन के परिभाषा। ये सारी चीजें परिभाषा में पूछ सकता, सॉरी पर्यायवाची में, सॉरी सॉरी पर्यायवाची में क्या है ये पूछ सकता है, तो याद रखिएगा इसको। तो आ, कमल के समान किसके नयन है? राम जी के, विष्णु जी के। तो ये हमारा बहुव्रीहि में हो है। यहीं पे अगर बहुव्रीहि दिया रहता, ठीक है, और कर्मधारय दिया रहता, इसका सही जवाब कर्मधारय होगा। क्यों होगा आगे बताते हैं। दोनों अगर दिया रहता तो हम लोग किसको लगाते, किसको सही मानते? बहुव्रीहि को ही सही मानते, ठीक है। चूंकि यहाँ पे बहुव्रीहि नहीं दिया है, ऐसी स्थिति में हमारा कर्मधारय जो है वो सही होगा। अब अब कैसे पहचाने कमल नयन कै, कैसे कर्मधारय हुआ? हम लोगों ने पढ़ा था, विशेषता बताया है। तो क्या हो रहा है? विशेषता बता रहा है क्या, किसका? नयन का। क्या न, नयन कैसे, नयन कैसा है? कमल के समान आ रहा है। कैसा लगा के हम लोगों ने देखा आ गया, तो सही ये हुआ। भवसागर कौन सा समास है बताइए? भवसागर, भवसागर में कौन सा समास है? छाटिए। तत्पुरुष नहीं है, द्विगुण नहीं है, अव्ययीभाव बिल्कुल नहीं है, तो है कर्मधारय। कैसा सागर? भव से भरा हुआ, ठीक है। गुण दोष में कौन सा समास है? बहुत इजी, आप लोग तेज हो गए हो, यानी योजक चिन्ह है तो द्वंद्व, ठीक है। तो बच्चों ये रहे आज के क्वेश्चंस, हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। आप समास से जुड़े हुए और भी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिए। तो हमारा आज जो है समास कंप्लीट हो गया। आ, कल जो है हम लोग शब्द भेद नया टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। इसको रिवीजन करिए, जो ना समझ में आए वो आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, ठीक है। अपनी तैयारी करिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।